नमस्कार, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग विद एजेंडा, आपके साथ मैं हूँ Ravi Thakur. Breaking with agenda में आज चर्चा इंडिया गठबंधन के पहले इम्तिहान की। दिल्ली संशोधन बिल लोकसभा से पास हो गया है। इस दौरान सदन में जबरदस्त घमासान भी देखने को मिला। दिल्ली सेवा बिल पर चर्चा की शुरुआत करते हुए अमित शाह ने कहा कि सदन को दिल्ली से संबंधित किसी भी मुद्दे पर कानून बनाने का अधिकार है। साथ ही केजरीवाल पर हमला बोलते हुए शाह ने कहा कि 2015 में दिल्ली में एक ऐसी पार्टी सत्ता में आई जिसका मकसद सिर्फ लड़ना है, सेवा करना है ही नहीं। समस्या ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार का नहीं है, बल्कि अपने बंगले बनाने जैसे भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए सतर्कता विभाग पर कब्जा करना है। वहीं इंडिया गठबंधन पर हमला बोलते हुए कहा कि चाहे कितने भी गठबंधन कर लो, 2024 में मोदी ही प्रधानमंत्री बनेंगे। जवाब में नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी ने अमित शाह पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि किसी भी पार्टी की सरकार हो, उसकी शक्तियाँ छीनना संविधान के खिलाफ है। चर्चा के बाद विपक्षी दल सदन से बाहर चले गए, लेकिन सदन में ध्वनि मत से विधेयक पारित हो गया। अब बारी राज्यसभा की है। गणित राज्यसभा में भी फिलहाल NDA के पक्ष में ही नजर आ रहा है। नवीन पटनायक, जगनमोहन रेड्डी का सरकार के साथ आ जाने से NDA का पक्ष और भी मजबूत हो गया है। ऐसे में इंडिया गठबंधन के लिए एक बड़ी चुनौती राज्यसभा में हो सकती है। आज इसी मुद्दे पर ब्रेकिंग विद एजेंडा में चर्चा होगी, संवाद होगा।
दिल्ली सरकार के घपले, घोटाले, भ्रष्टाचार को प्रच्छन्न रूप से अलायंस की गरज के कारण मदद कर रहे हो। पूरा देश देख रहा है और पूरा देश चुनाव में इसका हिसाब किताब करेगा। अलायंस होने के बाद भी पूर्ण बहुमत से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने वाले हैं।
कि आप जो भी कहे, शंका हमारे इसलिए है कि हिंदुस्तान में से एक ही राज्य दिल्ली नहीं है। अगर दिल्ली में इस तरीके की छेड़खानी होते रहेंगे तो इसके चलते आप धीरे धीरे हिंदुस्तान की बाकी राज्यों में एक किस्म के ही हमला करते रहेंगे। अगर आपको ये लगे कि यहां घोटाला होते रहते, ये घोटाले के लिए क्या ये बिल लाना जरूरी था? आपके हाथ में ईडी है, सीबीआई है, तब उसको इस्तेमाल क्यों नहीं करते?
माननीय गृह मंत्री जी ने बिल को पेश करते हुए कहा कि दिल्ली की सरकार 2015 में ऐसी बन गई कि जो भ्रष्टाचार के मामले में जिसका काम ही नहीं है सेवा करना। अरे सेवा दिल्ली की सरकार जनता की सेवा कर रही है कि नहीं कर रही है, यह फैसला तो करने का अधिकार दिल्ली की जनता को। आपको कौन अधिकार दिया है यहां फैसला करने का? चुनाव तो आप भी लड़ते हैं दिल्ली में, लेकिन आप तीन सीट पर सिमट जाते हैं। आपने दिल्ली के एमसीडी को सारे लोगों को मिला के एक एमसीडी किया, क्या हुआ हासिल आपका?
दिल्ली के एमसीडी के चुनाव में भी आप हार गए।
देखिए, ये तो ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा कि कौन करप्ट है कौन नहीं है। ये कौन होते हैं डिसाइड करने वाले? ठीक है, पुलिस इनके हाथ में है, विजिलेंस इनके हाथ में है, दूसरी और संवैधानिक एजेंसियां जो वो इनके हाथ में है, ये कुछ भी कर सकते हैं। मैं समझता हूं कि अगर लोगों की आवाज़ उठाते हुए, अगर लोकतंत्र की रक्षा करते हुए मेरा निलंबन हुआ है तो मुझे इस निलंबन के ऊपर किसी तरह का कोई अफसोस नहीं है।